तो आज इस वीडियो में हम लोग दिखने वाल है सब स्ट्रिंग, तो सब स्ट्रिंग होता क्या है, सपोज कोई भी स्ट्रिंग है, जैसे email id, वहाँ से अगर पूरा email id का value हमें नहीं चाहिए, तो आपको कोई बोल सकता है कि पहला 4 character मुझे निकाल के दो, last के 10 character मुझे निका है, सब स्ट्रिंग के 3 parameters होता है, वो क्या है, एक है value, दूसरा है start position, और तीसरा है length, तो आपको ये बहुत ही ध्यान से याद रखना पड़ेगा, कि 3 parameters होते क्या है, और उनके position क्या है, तो अब देखता है proper detail में सारे examples, जितने भी possibilities हैं सब स्ट्रिंग के, तो ये example हम लोग एक email id पर देखेंगे, तो select email id from student, where student id is equal to student, तो पहला है, सपोज मुझे first से लेके 14 character तक प्रिंट करना है, तो वो मैं कैसे करता हूँ, सब स्ट्रिंग और पहला किसे करना है, email id, first position क्या है, b, कितना length है, 14, तो ये मैं अगर execute करता हूँ, आपको exact आप गिन चकते हो, exactly 14 character, तो ये हम लोग कम character से लेके verify कर सकता है, easily 5 तक अगर लेता हूँगा, तो b, i, p, l, a, तो आप count करलो, ये मेरा email id का, first character से लेके, length कितना या 5, so suppose हमें first character से लेके, second character से चाहिए, तो इसे मैं try कर सकता हूँ, 2 करके, इसे मैं, हम लोग length, अगर suppose 3 लेता है, वो मेरा हो गया, IPL, so यहाँ पर जो मैंने email id डिस्पले किया है, उसका length है 24, लेकिन अगर मैं अपने query में length greater than 24 देता हूँ, suppose 25, या फिर easy understanding के लिए मैं 40 द मैंने जादा length दिया है, नहीं, so यह मेरा second character से लेके, जितना भी end तक जितना भी characters है, वो show करेगा, so इसे better समझने के लिए, हम लोग क्या लेख सकता है, email id, start position 1, और length 250, तो यहाँ पर हमें देखना है, क्या, इस email id को fetch करने के बाद, जो extra length है, suppose इसका length है 24, उसके बाद, हम लोग ने length दिया है 250, तो उसके बाद क्या space add हो रहा है, तो उससे verify करने के लिए, हम लोग क्या कर सकता है, concatenate कर सकते हैं, इसके साथ test, तो उसे execute करके देखता है, तो नहीं, जो भी exact string है, full, वही हम लोग का आ रहा है, उसके बाद test concatenated है, उसका मतलब, जो भी extra length हम लोग दिया है, उसमें ना ही कोई space, ना ही कुछ extra add हो रहा है, तो अब हम लोग दिखते हैं, कि substring में होते हैं, तीन parameters, जो कि यह value, उसके बाद start position, उसके बाद length, तो अगर मैं दो ही parameter देता हूँ, suppose email id, और उसके बाद one लिखता हूँ, तो वो one किससे consider करता है, तो मैंने जैसे ब email id के साथ अगर one देता है, तो one वो consider करता है, start position, तो start position से लेके कहा तक display करेगा, पूरे आखरी end तक, मतलब अगर मुझे बोला जाता है, कि मेरे को first three character नहीं चाहिए, fourth character के बाद जो है, वो दिखाओ, तो मैं वो कैसे कर सकता हूँ, email id of four, बस, उसके बाद मेरे को length पता नह है, अगर length पता नहीं है, और मुझे sub display करता है, तो वो मैं कैसे करूँगा, सिर्फ position दे के, और length को मैं blank छोड़ दूँगा, correct, so similarly, जैसे मैंने length को blank छोड़ दिया, start position को भी blank छोड़ देता हूँ, तो वो error through करेगा, हम लोग के substring function में minimum दो parameter हम लोग के compulsory है, एक तो है value, औ और एक है position, तो यहाँ पे मेरा दिखा रहा है not enough arguments for function, क्योंकि इस function में 3 parameters है, 3 arguments है, और minimum number of arguments मेरा 2 है, जो की है value और मेरा start position, अब हम लोग देखता है, कि अगर मैं मेरा position को negative लेता है, 1 लिया तो वो 1 से लेके end तक display किया, अगर मैंने वहाँ पे 4 लिया, तो 4th character से लेके end तक display किया, अगर मैं इसको minus 10 लेता हूँ, तो मेरा क्या output आएगा, तो जब मैं minus 10 लेता हूँ, तो आप यह देख सकते हो, यह जो starting position उसने लिया, तो वो end से लिया, end से 10th position से उसने start किया, कहां तक, end तक, जैसे मैं अगर इसे minus 15 करता हूँ, तो end से आप अगर गिनने जाओगे m को आप first position लोगे, o को second और c को third, वैसे ही आप अगर ultra गिन होगे, तो वो 15 से लेके last तक show करेगा, correct, तो हम लोग ने देखा, email id, minus 10 देने से, वो end से वो count करता है, minus 10 से लेके end तक वो print कर देता है, अभी अगर मैं minus 10,5 देता हूँ, तो क्या करेगा वो, minus 10 position, मतलब end से वो 10 length position count करेगा, और वहाँ से length लेगा 5, मतलब add the rate gmai, यह हम लोग execute करके देखते है, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, जो length मैंने 5 दिया है, उससे minus 5 करके देखते है, क्या है, तो इस query का meaning क्या हो गया, start position हो गया, minus 10, मतलब end से अगर हम लोग 10th position गिनेंगे, तो वहाँ से लेके length minus 5, तो वहाँ से लेके length minus 5 का कोई मतलब नहीं बनता है, तो इसे अगर हम लोग execute करेंगे, तो कोई error नहीं आएगा, लेकिन कोई values भी fetch नहीं होगे हैंगे, तो यहाँ पर हम लोग ने देखा, substring होता क्या है, substring use क्यों होता है, और different possibilities, जिसमें हम लोग substring use कर सकते हैं, तो झाल